नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आज कार्तिक पूर्णिमा के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें एक चीज, मां लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, आज कार्तिक पूर्णिमा का दिन है और आज माता लक्ष्मी को विशेष प्रिय दिन माना जाता है। दोस्तों, आपके घर में झाड़ू तो होगा, झाड़ू हर किसी के घर में होता है, लेकिन क्या आपको पता है झाड़ू सीधे तौर से मां लक्ष्मी जी से जोड़कर देखा जाता है, क्योंकि झाड़ू को लेकर बहुत सारे शुभ और अशुभ शगुन भी होते हैं और झाड़ू में मां लक्ष्मी जी का वास होता है। झाड़ू कैसे रखें, कब खरीदें, कब फेंकें और झाड़ू के नीचे क्या ऐसा दबाकर रख दें आज कार्तिक पूर्णिमा के दिन रात सोने से पहले कि जीवन की सारी खुशियां ही इकट्ठी हो जाए। क्योंकि आज कार्तिक पूर्णिमा के दिन रात सोने से पहले अगर आप एक चीज झाड़ू के नीचे दबाकर रखते हैं तो माता लक्ष्मी छप्पड़ फाड़ के पैसा बरसाएंगी आपके घर में और पूरे साल जमकर पैसा आएगा, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, बता दें कि बहुत सारी परेशानियां आपकी दूर हो जाएगी। आइए जानते हैं इसके बारे में, क्योंकि झाड़ू जो है वो मां लक्ष्मी जी का प्रतीक है और दरिद्रता रूपी गरीबी परेशानी को घर से बाहर कर देता है, दूर भगा देता है। झाड़ू से जुड़े हुए बहुत सारे प्रयोग हैं। आज हम आपको एक खास बात बताएंगे जो कि आपको कार्तिक पूर्णिमा के दिन रात सोने से पहले आपको करना है और भी बहुत सारी विशेष जानकारी, तमाम परेशानियों से आपको छुटकारा मुक्ति दिलाना, दिलाने के लिए विशेष तरह के प्रयोग बताएंगे। वैसे झाड़ू मां लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है और आर्थिक संपन्नता के लिए कई तरह से हम प्रयोग करते हैं झाड़ू को, लेकिन कभी-कभी छोटी-छोटी चीजें भी बहुत मायने रखती है। तो आज हम कुछ खास बात बताएंगे जो कि झाड़ू को लेकर अगर छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखें तो घर से कलह क्लेश खत्म हो जाएंगे और घर में मां लक्ष्मी जी का वास होगा। अगर हम ज्योतिष की माने तो झाड़ू का महत्व सबसे ज्यादा है। यह बीमारियों को दूर करने वाली शीतला माता के अपने एक हाथ में लिए रहती हैं, इसलिए झाड़ू का नियमित प्रयोग करने से यानी कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। जैसे कि आपको पता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन सूर्यास्त होने के बाद झाड़ू कभी भी अपने घर में ना लगाएं। ऐसी मान्यता है कि ऐसा अगर करने से लक्ष्मी जी रूठ जाती हैं, क्योंकि कार्तिक पूर्णिमा का जो दिन होता है माता लक्ष्मी जी को समर्पित है और माता लक्ष्मी जिस दिन प्रसन्न मुद्रा में रहती है, इसलिए कार्तिक पूर्णिमा के दिन आप सूर्यास्त के बाद झाड़ू अपने घर में बिल्कुल भी ना लगाएं। दूसरी तरफ सूर्यास्त होने के बाद झाड़ू तो क्या पोछा भी नहीं लगाना चाहिए। बहुत जरूरी हो तब आप झाड़ू लगाएं, पर कूड़ा बिल्कुल भी ना फेंकें। आज के दिन लक्ष्मी बाहर चली जाएंगे, रूठ जाएंगे। छोटी-छोटी चीजों पर बहुत ध्यान रखना जरूरी है। झाड़ू ज्योतिष की माने तो हमेशा एक ही जगह पर रखें, रखने की कोशिश करें। अब ये नहीं कि कहीं पर भी आप झाड़ू को लगा के इधर उधर आप रख दिया, एक जगह पर रखें।
ऐसा ना करें, वरना घर में जो आपके धन आता है वो आगमन प्रभावित होता है और आर्थिक परेशानियों से आपको गुजरना पड़ सकता है। तो झाड़ू को जहां तहां बिल्कुल भी ना रखें। और झाड़ू अगर सपने में देखते हैं, खासकर कार्तिक पूर्णिमा के दिन, तो इसका मतलब है कि कुछ आर्थिक यानी विशेषकर लाभ होने वाला है, आर्थिक समृद्धि बढ़ने वाली है और आपको वित्तीय मामलों में सुधार होगा, आर्थिक संपत्ति मिलेगी, धन संपत्ति का इजाफा होगा। क्योंकि कार्तिक पूर्णिमा के दिन अगर सपने में देख लिए, यानी यानी कि आपने माता लक्ष्मी जी को सपने में दर्शन कर लिया, तो अगर ऐसे देखें सपने तो तुरंत लाभ होता। लेकिन अगर आपने कार्तिक पूर्णिमा के अलावा किसी दिन झाड़ू को देख लिया सपने में, तो ये एक बुरा है। इसको आप सीधे गाय को या किसी पौधे को सुना दें, उनसे क्षमा मांगे। ऐसा करने से स्वप्न का दुष्प्रभाव समाप्त हो जाता है। कुछ समय से जैसे कि आपके घर में बहुत छह महीने साल भर से झाड़ू पड़ा हुआ है, मानते हैं कि खराब नहीं हुआ है, पुराना झाड़ू है, आप फेंकना नहीं चाहते हैं या फेंक ही नहीं रहे हैं, लेकिन फेंक दीजिएगा। खासकर कार्तिक पूर्णिमा के दिन आप पुरानी झाड़ू, टूटी फूटी झाड़ू बिल्कुल घर से भगा दीजिए, यानी कि फेंक दीजिए। इसमें निगेटिव एनर्जी रहती है और ये घर को नुकसानदायक पहुंचाती है। तो झाड़ू को यूज बिल्कुल मत करिए, टूटी फूटी झाड़ू को, क्योंकि जब आप झाड़ू लगाते हैं तो टूटा हुआ फूटा हुआ झाड़ू टूट टूट कर झाड़ू गिरेगा तो जीवन के धन परेशानियों को बढ़ा देगा। पुरानी झाड़ू को घर से बिल्कुल भी आप न रखें, खासकर इस दिन बिल्कुल भी हटा दें। जब भी नई झाड़ू आपको उपयोग में लानी है तो देखिए, जैसे कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन या फिर किसी भी पूर्णिमा के दिन आप ए, ला सकते हैं उपयोग में, या फिर शनिवार के दिन भी आप उपयोग में ला सकते हैं। तो जीवन में धन आएगा, खुशियां आएंगी। जिस तरह से आप अपने घर में धन को छुपा कर रखते हैं, वैसे भी देखिए जैसे शुक्रवार के दिन भी आप ला सकते हैं और यूज कर सकते हैं। तो जिस तरह से आप धन को छुपा कर रखते हैं, उसी प्रकार से झाड़ू को भी छुपा कर रखना चाहिए, ढक कर रखना चाहिए। लोगों की नजरों में ना आए ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए। भूल कर भी खुले आंगन पर, खुले आसमान के नीचे झाड़ू बिल्कुल भी ना रखें, वरना जीवन में परेशानी बढ़ जाएंगी। क्योंकि जब आप खुले आसमान के नीचे झाड़ू रखते हैं तो जीवन में कष्ट बढ़ेगा। ऐसा ना करें। झाड़ू को जब भी अपने घर पर रखें, हमेशा ही ढक कर रखने की व्यवस्था करें। वैसे तो झाड़ू रखने से जो सही दिशा होती है वो होता है उत्तर पश्चिम का दिशा, ये विशेषकर अच्छा होता है, उस दिशा में रखने की व्यवस्था करें। झाड़ू को कभी भी किचन में ना रखें। और दूसरी बात, आप झाड़ू लगाते समय कभी भी क्या करें, आप कई बार क्या होता है कि बच्चे झूठा इधर उधर कर देते हैं, फिर झाड़ू लगा देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। पहले पानी का छिड़काव करें, फिर आप झाड़ू लगाएं। अब आज चूंकि कार्तिक पूर्णिमा के दिन, खासकर रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे ऐसी कौन सी चीज दबा दें कि माता लक्ष्मी जी दौड़ी दौड़ी चली आए। देखिए, रात सोने से पहले आपको झाड़ू के नीचे एक कौड़ी दबा के रख देना है, पांच की मात्रा में, ग्यारह की मात्रा में, सात की मात्रा में कौड़ी। कौड़ी अगर नहीं है तो आप व्यवस्था कर लीजिएगा। कौड़ी आप झाड़ू के नीचे रात सोने से पहले रख दें, क्योंकि कौड़ी भी माता लक्ष्मी जी को सबसे प्रिय होती है और झाड़ू भी माँ लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है, तो सोने पे सुहागा हो जाएगा।
और यहाँ पर देखें, अगर कौड़ी नहीं है तो आप रात सोने से पहले आप हल्दी की गांठ झाड़ू के नीचे ज़रूर रख दें। हल्दी विशेषकर बहुत शुभ मानी जाती है। या फिर आप चाहें तो मोर का पंख आप झाड़ू के नीचे रात सोने से पहले रख सकते हैं। रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप मोर का पंख रख दें तो माता लक्ष्मी की विशेष कृपा दृष्टि बरसती है आपके घर में। धन के आगमन आने लगते हैं, धन के स्रोत आने लगते हैं। रात सोने से पहले आप झाड़ू के नीचे लौंग, इलायची और एक सुपारी रख दें तो इससे भी विशेष लाभ होता है। लौंग और इलायची जो माता लक्ष्मी को सबसे प्रिय माना जाता है, खासकर शुक्रवार के दिन तो और भी ज़्यादा। और विशेषकर रात सोने से पहले अगर आप एक रुपए का सिक्का, एक रुपए का सिक्का रात सोने से पहले अगर झाड़ू के नीचे आप दबा के रख दें तो माता लक्ष्मी जी दौड़ी दौड़ी चली आएँगी। धन का आगमन बढ़ेगा, धन के स्रोत बढ़ेंगे, धन की आय में वृद्धि होगी। और अगर कुछ नहीं है तो काला तिल भी आप रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे दबा के रख दें। काला तिल या फिर आप जो काली मिर्च होती है ये भी। अब ये सारी चीज़ें क्या होती है कि नेगेटिविटी को सोखकर बाहर कर देती हैं। तो ये विशेष रूप से ये प्रयोग आप करें और खासकर इस दिन करें तो विशेष लाभ होता है। रात सोने से पहले आप ज़रूर करें, माता लक्ष्मी को प्रसन्न करें। माता लक्ष्मी की कृपा से विशेष कर लाभ होता है, क्योंकि झाड़ू में माँ लक्ष्मी का वास होता है। झाड़ू जो कि अपने आप में एक बेहद शुभ है, बहुत ही ज़्यादा शुभ है। माता लक्ष्मी जी हमेशा और झाड़ू को हमेशा साफ़ सुथरे जगह पर रखें, साफ़ सुथरा रख के रखना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने लगाया और गंदगी करके रख दिया, ऐसी नहीं है। बिल्कुल भी साफ़ सुथरा करके क्लीन कर, यानी कि बिल्कुल स्वच्छ रखिएगा तो विशेष अच्छा वातावरण आपके घर में रहता है। तो रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे ये विशेष वस्तु है, इनमें से कोई भी एक वस्तु दबा दे, जो जो हमने बताई है इनमें से एक वस्तु दबा के रख दे। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर लिखेगा जय माता दी, और साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।